नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज का वीडियो मैं एक पब्लिक डिमांड पे बना रहा हूँ। तो कुछ दिनों पहले मैंने कंसोलिडेटेड Breakout Strategy, जो कि महेश सर की स्ट्रैटेजी है, उस पर वीडियो बनाया था। तो उस वीडियो में मैंने आपसे शेयर करी थी तीन साल की बैक टेस्टिंग क्लासिक वर्जन की और छह महीने की back testing FIRE enhanced version की। तो उसके बाद मुझे काफी सारे कमेंट्स और ईमेल्स आए कि क्या तीन साल की मैं एनहांस्ड वर्जन की बैक टेस्टिंग भी दिखा सकता हूं, जो कि बिल्कुल फेयर आस्क है। तो उसी के बाद मैं लग गया काम पर। तीन साल की बैक टेस्टिंग करी है मैंने FIRE वर्जन की और उसमें टाइम लगता है, इसलिए वीडियो बनाने में भी टाइम लगा, लेकिन आज वो तैयार हो गया है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि क्या आए हैं रिजल्ट्स FIRE वर्जन के और उसे इंटरप्रेट कैसे करना है, क्योंकि रिजल्ट्स खाली देखने से हमें समझ में नहीं आएगा क्या ये बेहतर है, क्या ये बराबर है, क्या ये बेकार है। उन्हें इंटरप्रेट करना जरूरी है। तो क्या पैरामीटर्स पे हम उसे इंटरप्रेट कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं क्लासिक और FIRE वर्जन को, वो मैं आज के वीडियो में आपको दिखाता हूँ। तो रिकैप के लिए पहले देखते हैं तीन साल की बैक टेस्टिंग के रिजल्ट्स क्लासिक वर्जन के लिए, जो मैंने वीडियो में डिटेल में ऑलरेडी आपको बताया है कि क्या है ये स्ट्रेटजी, उसके पैरामीटर क्या हैं, कैसे यूज करना है, कैसे स्टॉक्स खरीदते हैं, कब बेचने हैं, कब सिप करनी है, वो सब कुछ देखने के लिए आप इसका पूरा डिटेल वीडियो देख सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन पे भी ऊपर आ रहा होगा। तो ये फॉलो अप वीडियो है, ठीक है, पूरा स्ट्रैटेजी मैं दोबारा यहाँ नहीं समझाऊंगा। तो three year back testing result जो मैंने क्लासिक का आपको उस वीडियो में दिखाया था, वो यहाँ पे जरा रिकैप कर लेते हैं ताकि हम कंपेयर कर सके इस क्लासिक को जो FIRE वाला एनहांस्ड वर्जन है उसके साथ। तो कैपिटल स्टार्ट किया था हमने टू लाख के साथ और उस कैपिटल में से हमने फिफ्टी थाउजेंड रिजर्व कर दिए थे जो हमारे सिप्स के काम आते हैं। और हम मैक्सिमम टेन स्टॉक एक बार होल्ड कर रहे थे, एक बार टेन स्टॉक ले लिया, उसके बाद हम ग्यारहवां स्टॉक नहीं ले रहे थे, ठीक है, जब तक कि बिक नहीं जाता कोई स्टॉक। प्रॉफिट टारगेट था क्लासिक में सिक्स परसेंट और टेस्टिंग की थी मैंने तीन साल के लिए from first Jan two thousand fifteen to thirty first December two thousand seventeen. और ये पीरियड मैंने क्यों चूज किया था वो मैंने वीडियो में बताया है डिटेल में, तो वो वीडियो में आप जाके देख सकते हैं ये पीरियड क्यों चूज किया है। बेसिकली मैंने ऐसा पीरियड चूज किया था जिसमें फॉल भी आया हो और फिर राइज भी आया हो, ताकि हम दोनों सिनेरियो को देख सके कि अगर मार्केट गिर रहा है तो स्ट्रेटेजी कैसे परफॉर्म करती है, उसके बाद जब उठता है तो कैसे पिकअप करती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है टेस्टिंग के लिए। दिखाने को तो मैं आपको सिर्फ बुल रन का दिखा सकता था और अमेजिंग रिजल्ट्स आते, लेकिन फेयर कंपैरिजन, फेयर एनालिसिस तभी होगा जब हम ऐसा पीरियड चूज करें जहां मार्केट गिरा भी हो। वही मैंने चूज किया था। और इसमें स्टॉक्स जो मैंने यूज करे थे वो थे निफ्टी 500 के करंट स्टॉक्स, और ये पूरा डिटेल में मैंने बताया, ये मैं स्किप कर देता हूँ ये वाला पार्ट। उसमें प्रॉफिट बना था one lakh seventeen thousand one hundred eighty four total profit. इसमें से ब्रोकरेज और टैक्स नहीं निकाला। ब्रोकरेज और टैक्स निकालने के बाद जो हमें नेट प्रॉफिट जो हमारी पॉकेट में आता वो बचा था ninety three thousand two hundred seventy one rupees two lakh के कैपिटल पे, ओके, तीन साल में। क्या हमें कोई एक्स्ट्रा मनी अपने पॉकेट से इन्वेस्ट करना पड़ा? नहीं, सारा का सारा जो टू लाख हम शुरू में लेके चले थे उसी में हमारा तीन साल तक सारा खर्चा निकलता रहा, सारे सिप्स वगैरह, सारे इन्वेस्टमेंट सब कुछ होते रहे, और जो जो प्रॉफिट आए वो भी हमारे यूज हो रहे थे उसका you know growth part में। तो कोई एक्स्ट्रा मनी हमें पॉकेट से नहीं इन्वेस्ट करना पड़ा।
मैक्सिमम ड्रॉ डाउन, तो क्योंकि इसमें हम निफ्टी के 500 के स्टॉक्स लेके चल रहे थे, उसमें लार्ज कैप, मिड कैप और कुछ स्मॉल कैप्स भी होते हैं, इसलिए इसमें वॉलेटिलिटी ज्यादा रहती है। तो ड्रॉप डाउन हमने जो देखा था maximum minus thirty five percent का था पूरे पोर्टफोलियो पे। Months with zero profit three months, तो तीन मंथ्स ऐसे थे इन तीन सालों में जिसमें कोई प्रॉफिट नहीं हुआ था, जीरो प्रॉफिट आया था। बाकी सब मंथ्स में प्रॉफिट आया था, कभी ज्यादा कभी कम, लेकिन प्रॉफिट आया था। एवरेज होल्डिंग डेज, तो किसी भी स्टॉक को जब हम खरीदते हैं उसके बाद जब बेचते हैं तो कोई स्टॉक जल्दी बिक जाता है, कोई टाइम लगाता है, तो उनका सबका एवरेज होल्डिंग पीरियड था 67 डेज। और मैक्सिमम सिप्स कितनी हुई थी? अदानी पावर में 20 सिप्स तक गया था जो सेल हो चुका था you know back testing के पीरियड में ही। और जे एंड के बैंक था जो 35 सिप्स तक चला गया था, लेकिन तब भी, भी सेल नहीं हुआ था। तो ये है क्लासिक वर्जन। अब देखते हैं FIRE एनहांस वर्जन के क्या रिजल्ट्स आए इन तीन साल की बैक टेस्टिंग में। तो capital same two lakhs, reserve capital fifty thousand, max stock positions at any time, वहां हम 15 पोजीशंस तक लेते हैं। तो मैंने बैक टेस्टिंग में 15 लिया और यहाँ साथ में मैं ग्रीन कलर में ये भी दिखा रहा हूँ कि क्लासिक में क्या लेते हैं ताकि आप कंपेयर कर सकें। तो क्लासिक में 10 पोजीशंस तक है और इसमें 15 पोजीशंस तक हम लेते हैं। प्रॉफिट टारगेट इसमें 5% और क्लासिक में 6%। तो जो चीजें रेड में आपको यहाँ दिखेंगी वो चेंज हुई है क्लासिक और FIRE के बीच में, ठीक है, इसलिए मैंने रेड में हाईलाइट कर दिया ताकि आप क्विकली आइडेंटिफाई कर सके कि कौन सी चीज चेंज हो गई है। टेस्टिंग पीरियड सेम, स्टॉक्स जो यूज कर रहे थे सेम क्राइटेरिया से मैंने स्टॉक पिक किए थे। प्रॉफिट इसमें हुआ one lakh twenty thousand four hundred thirty six, classic में हुआ था one lakh seventeen thousand one hundred eighty four. तो यहाँ पे हमारा एक्स्ट्रा प्रॉफिट हुआ है, बहुत ज्यादा नहीं लेकिन हाँ एक्स्ट्रा प्रॉफिट हुआ है। लेकिन हम जो सारे खर्चे ब्रोकरेज और short term capital gain tax हटा दें, उसके बाद हमारे पास जो बचा 93,741 और क्लासिक में था 93,271। तो ऑलमोस्ट सेम ही है। और ये इसलिए फर्क आया है क्योंकि इसमें ज्यादा ट्रांजैक्शंस हुए, जल्दी जल्दी हमारा मनी रोटेट हो रहा था, इसलिए हमारा ब्रोकरेज थोड़ा ज्यादा लगा है। उसी की वजह से जो टोटल प्रॉफिट आया और जो हमने ब्रोकरेज और टैक्स निकाल के जो प्रॉफिट आया, क्लासिक में टैक्स वैक्स निकालने सब कुछ डिडक्ट करने के बाद सेम प्रॉफिट आया जो FIRE वर्जन में आया है। लेकिन यहाँ पे एनालिसिस पूरा नहीं होता, इसके और भी पहलू हैं जो हमें जानने चाहिए। टोटल मनी, इसमें भी हमें कोई एक्स्ट्रा मनी नहीं अपनी पॉकेट से लगाना पड़ा। मैक्स ड्रॉडाउन इसमें हमें जो देखने को मिला वो है minus twenty four point five percent. Classic में वो माइनस थर्टी फाइव परसेंट तक चला गया था, यानी कि वॉलेटिलिटी इसमें हमें कम देखने को मिली। तो it's a good thing because ten percent का डिफरेंस है, which is a great great difference. जब वॉलेटिलिटी की बात करते हैं, जब हमारा पोर्टफोलियो बहुत ज्यादा गिरता है तो हमारा डर बढ़ जाता है, तो यहां उतना नहीं गिरा, तो ये एक बहुत बड़ी पॉजिटिव चीज है।
मंथ्स विद जीरो प्रॉफिट, इसमें सिर्फ एक मंथ ऐसा था जिसमें जीरो प्रॉफिट था, बाकी सब मंथ्स में कुछ ना कुछ प्रॉफिट आया है। क्लासिक में जहां पे थ्री मंथ्स ऐसे थे जिसमें कोई प्रॉफिट नहीं आया था, तो ये भी एक पॉजिटिव चीज यहाँ पे आई। एवरेज होल्डिंग डेज इसमें सिक्सटी हुए और क्लासिक में सिक्सटी सेवन। तो जैसे मैंने कहा इसमें रोटेशन जल्दी जल्दी होता है इसलिए यहाँ पे सिक्सटी है और क्लासिक में सिक्सटी सेवन, तो ये एक पॉजिटिव चीज और है। और मैक्सिमम सिप्स, इसमें दो ऐसे स्टॉक थे जो बेच दिए हमने और जो मैक्सिमम सिप तक गए वो थे फिफ्टीन सिप्स क्लासिक में, जबकि हमने एक स्टॉक देखा था जो ट्वेंटी सिप तक गया था जब तक वो बिका। और जो नहीं बिका था वो था आईओबी का स्टॉक जो थर्टी फाइव सिप्स तक चला गया था और अभी भी हमारी होल्डिंग में था। ऑलराइट, अब नेक्स्ट हम चेक करते हैं मनी फ्लो एनालिसिस। तो मनी फ्लो का क्या मतलब है, जो टू लाख का कैपिटल हम लेकर चल रहे हैं, जब हम पहला बाय करते हैं कितना कैपिटल निकल गया और कितना हमारे पास बैलेंस बचा। फिर उसके बाद जब नेक्स्ट बाय करेंगे तो हमारा कैपिटल और निकल जाएगा, फिर बैलेंस कम हो जाएगा। जब कोई प्रॉफिट बुकिंग होगी तो कैपिटल वापस आएगा, हमारा बैलेंस बढ़ जाएगा जो हमारे पास अनइन्वेस्टेड अमाउंट है। तो ये सारी चीजें मैंने जो थ्री ईयर की बैक टेस्टिंग वाली शीट है वहां पे भी डाल रखी है, आप डिटेल में जाके वहां देख सकते हैं। दोनों क्लासिक और FIRE वाली मैंने डाल दी है। FIRE वाली थ्री ईयर की बैक टेस्टिंग को मैंने ऐड कर दिया है FIRE वाली शीट में, तो जिन लोगों ने ऑलरेडी वो शीट ले रखी है वो ओरिजिनल शीट में जाएंगे तो उन्हें स्ट्रेटेजी वाली शीट में इसका लिंक मिल जाएगा थ्री ईयर बैक टेस्टिंग का। तो यहाँ पे जल्दी से देख लेते हैं कि क्या इनका कंपैरिजन रहा मनी फ्लो एनालिसिस वाइज। तो एक बार रिकैप के लिए कि क्लासिक वर्जन में हम बाय कब करते हैं, जब कोई stock B O H bottom out hunting के लिए एलिजिबल होता है, यानी कि अपने 52 वीक लो से उठते हुए 52 वीक हाई की तरफ जा रहा होता है, और वो स्टॉक हम प्रेफर करते हैं बाय करना जो 52 वीक हाई से सबसे दूर हो, यानी दोनों क्राइटेरिया जो फुलफिल करता है वो हम एक दिन में एक स्टॉक बाय करते हैं क्लासिक में। उसमें सेल टारगेट होता है हमारा सिक्स परसेंट और मैक्सिमम पोजीशंस यानी टेन स्टॉक्स तक हम खरीदते हैं मैक्सिमम। तो उसके रिजल्ट्स नीचे हैं। अनइन्वेस्टेड बैलेंस अमाउंट, तो जब लास्ट दिन बैक टेस्टिंग का था उस दिन मैंने सारे रिकॉर्ड किए कि क्या हमारे पास you know balance बचा है और क्या इन्वेस्टेड है, उसका ये फिगर्स हैं। तो इसमें अनइन्वेस्टेड बैलेंस अमाउंट जो हमारे पास पड़ा होता है जिसे हमने इन्वेस्ट नहीं किया होता, सारा you know जो शुरू का कैपिटल लेके चले उसमें जो प्रॉफिट्स ऐड होते रहे वो सब मिला के one lakh twenty thousand five hundred seventy six invested in unsold stocks. तो ये जो पहला अमाउंट है वो तो हमारे पास बैलेंस बचा है, जो बाकी हमने इन्वेस्ट कर दिया मार्केट में जो बिका नहीं है होल्डिंग में था वो था one lakh ninety six thousand six hundred eight rupees. तो दोनों को ऐड कर दे तो हमारा टोटल कैपिटल निकल के आ जाता है कि जो हम टू लाख का कैपिटल लेके चले थे उसकी क्या वैल्यू बन गई है, तो वो थी three lakh seventeen thousand one hundred eighty four, यानी कि हमें प्रॉफिट हुआ होता हमारे टू लाख के ऊपर one lakh seventeen thousand one hundred eighty four, और ये प्रॉफिट परसेंट बनता है fifty eight point five nine percent. अब देखते हैं FIRE का क्या आ रहा। तो FIRE में हम बाय कब करते हैं, उसमें एक डीएमए स्कोर मैं निकालता हूं और बीओएच स्कोर निकालता हूं, दोनों को ऐड करके जो स्कोर निकलता है which can be maximum six, तो उसके हिसाब से हम बाय करते हैं। तो जब सिक्स और फाइव के स्कोर वाले स्टॉक हमारे टॉप के लिस्ट में आते हैं तो हम एक से ज्यादा बाय करते हैं उस दिन, लेकिन अगर सिर्फ फोर वाले रैंक का आ रहा है तो हम एक बाय करते हैं, अगर फोर से नीचे आ रहा है तो हम कोई बाय नहीं करते हैं। ये डिटेल में मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, वहां आप रेफर कर सकते हैं।
और साथ में ये जो भी you know ranking के हिसाब से आ रहा है उनमें से जो फारदेस्ट होगा 52 वीक हाई से उसको हम बाय करते हैं। तो ये सारी कंडीशन के हिसाब से हम अपने स्टॉक्स चूज करते हैं कौन सा बाय करना है निफ्टी 500 के यूनिवर्स से, और उस पर हम सेल टारगेट रखते हैं 5% और मैक्सिमम पोजीशन हम लेके जाते हैं 15 तक। तो इसमें 10 थी और इसमें है 15। तो इसका क्या रिजल्ट आया बैक टेस्टिंग के एंड में? अनइन्वेस्टेड बैलेंस अमाउंट हमारे पास था 1,35,000, invested in unsold stocks 1,85,000, total amount दोनों को मिला के हो गया 3,20,000 और इनिशियल कैपिटल सेम 2 लाख। तो टोटल प्रॉफिट हमारा हो गया 1,20,000 और प्रॉफिट परसेंट के हिसाब से देखें तो 60.22%। तो ओवरऑल में अगर हम देख रहे हैं तो यहाँ पे ज्यादा प्रॉफिट बना है, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि you know सारे खर्चे वर्चे काटने के बाद, ब्रोकरेज टैक्सेस वगैरह काटने के बाद दोनों में ऑलमोस्ट सेम प्रॉफिट आ रहा था। लेकिन बाकी जो पैरामीटर्स पिछले स्लाइड में मैंने आपको दिखाया वो वहां पे FIRE वर्जन बेहतर निकल के आ रहा था। ओके, तो आपको इसकी बैक टेस्टिंग शीट डिटेल में देखनी है तो जैसे मैंने बताया क्लासिक वर्जन का आपको क्लासिक वर्जन वाली शीट में मिल जाएगा और FIRE वर्जन का FIRE वर्जन वाली शीट में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप बैक टेस्टिंग जाके देखिए और अच्छे से समझिए इसको, और आपको पसंद आती है तो जो मेन वीडियो है वो देखने के बाद आप इसे ट्राई कर सकते हैं। मेन वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Thank you दोस्तों, जल्दी मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। नमस्कार।